नमस्कार मित्रों, मैं ममता बाजपेयी भोपाल से। मेरी हरी भरी छत पर आपका स्वागत है। लीजिए मैं फिर हाजिर हूँ नए वीडियो और नई जानकारी के साथ। तो चलिए फटाफट जान लेते हैं कि अब बरसात की सब्जियों की क्या-क्या हम तैयारी कर लें, कौन-कौन सी सब्जियाँ लगाएँ और कौन-कौन सी नई लगेंगी और कौन-कौन सी सावधानियाँ रखें। इस क्लिप पर मत जाइए, ये मेरी गर्मी की क्लिप है, इसमें ककड़ी लग रही है जो कि अभी ये बरसात की फसल नहीं है। तो फिर बरसात में क्या करना है, कब लगाना है? हाँ, ज़्यादातर हम, हम यही कहते हैं पंद्रह जून से तैयारी कर लें, और बार-बार मैं भी अपने कमेंट्स में यही कहती रही हूँ। तो पंद्रह जून हो, अठारह जून हो, बीस जून हो, तारीख से नहीं मतलब होता है, मतलब होता है टेम्परेचर से। चूँकि हमारा मौसम अब शिफ्ट हो गया है तो हमें हमारी बुआई भी शिफ्ट हो जाएगी। इस साल देखिए नौ तपा से भी ज़्यादा अब तप रहा है और ये जून का पहला सप्ताह है, नौ तपा खत्म हो चुका है और फिर भी गर्मी बहुत है। और 18 जून तक तो हमारे यहाँ मानसून आ ही जाता है। तो हमें कब सब्जियाँ बोना है? जब मानसून की एक पहली फुहार आ जाए और थोड़ा सा तापमान नीचे आए, तो जैसे ही बीज अंकुरित हो उसको ये उबलती हुई गर्मी न मिले। यदि हम अभी लगा देंगे तो बीज अंकुरित भी होगा लेकिन उसकी अच्छी ग्रोथ नहीं होगी और भविष्य में भी वो बेल उतनी अच्छी नहीं फैलेगी जितनी कि फैलना चाहिए। तो चलिए ये तो हो गया समय की बात कि जैसे ही फुहार पड़े थोड़ा तापमान नीचे आए, जो 15 से 18 जून के बीच हो ही जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी सब्जियां लगाना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, बेल वर्गीय यानी कि लौकी, तोरई, खीरा और करेला, कद्दू, ये बेल वर्गीय सारी सब्जियां बरसात में बेहतर, बेहतर होती हैं, बहुत अच्छे से होती हैं। लेकिन इन्हें यदि हम ज़मीन पर फैला दें तो बरसात में मॉइस्चर बहुत रहता है, तो फंगस लगने का डर रहता है। तो हमेशा हम मचान बनाकर, जिस तरह से आप ये मेरी बेलों का मचान देख रहे हैं, मचान बनाकर बेलों को चढ़ाएंगे तो हमें रिज़ल्ट अच्छे मिलेंगे। और बेल वर्गीय सब्जियों के लिए कंटेनर और मिट्टी की और बात कर लेते हैं कि बेलें कभी भी छोटे कंटेनर में न लगाएं, छोटे ग्रो बैग में भी न लगाएं, यानी कि 18 इंच का तो ग्रो बैग कम से कम हो। और यदि छोटे में लगाते हैं तो वो अंकुरित भी होगी, उसकी बेल भी चलेगी, लेकिन बेल बहुत बड़ा आकार नहीं लेगी। एक आध बार एक दो फल लगेंगे और उसके बाद फल लगना बंद हो जाएंगे। तो यदि आपको अच्छी फसल चाहिए तो आप बड़े कंटेनर में लें, और किसी कारणवश आप बड़ा कंटेनर नहीं ले सकते तो फिर आप जो मझोले आकार के कंटेनर हैं, जो आप 18 इंच का ग्रो बैग ले रहे हैं, वो लाइन से 7-8 लगाएं तो प्रति बेल में एक एक फल लगेगा, तो आपको कुछ अंततः फल मिल ही जाएंगे।
अब बात कर लेते हैं इनकी मिट्टी की। तो ये जो भी बेल वर्गीय सब्जियाँ होती हैं, ये हैवी फीडर होती हैं, सो इन्हें अच्छा खाद चाहिए। कम से कम तीस परसेंट खाद तो डालें और ज़्यादा से ज़्यादा आप फिफ्टी परसेंट आधी मिट्टी और आधा खाद ले सकते हैं। और इनको भुरभुरी मिट्टी चाहिए और ये कंटेनर में नीचे नहीं जाती, इनकी जो रूट होती है वो टैप रूट नहीं होती, ये साइड में फैलती हैं। जैसे मेरी ये ड्रम है ना, तो इसकी बारीक बारीक जड़ें पूरे ड्रम में फैल जाएंगी और फिर क्या होगा कि ऊपर ऊपर फैलेंगी और कुछ समय बाद बरसात की बूंदें पड़ने से वो मिट्टी हटती जाएगी और उनकी रूट्स ऊपर आ जाएंगी। तो हम इनको लगाने के बाद कुछ दिन बाद इनमें किलो दो किलो मिट्टी ऊपर से डालते रहते हैं। अगर कंटेनर छोटा है तो कुछ मुट्ठी से भर के डालें, लेकिन इसमें बार बार मिट्टी की लेयर लगाते रहें, उस मिट्टी में थोड़ा खाद मिला दें। तो जैसे ही एक बार फ्रूटिंग हो जाए तो आप फल तोड़ें और फिर वो खाद वाली मिट्टी डालें तो बेटर रिजल्ट मिलेगा। ये बात मैं कर रही हूँ करेला, ककड़ी और लौकी और तोरई। अब मैं इनके लिए दवाई की और बात कर लेती हूँ। तो जब नया नया ऑर्गेनिक करते हैं तब हमारी मिट्टी में उतनी इम्यूनिटी नहीं होती, तो रोग बहुत लगते हैं। तो भाई मैं तो शुरू से सिर्फ नीम ऑयल ही स्प्रे करती हूँ। मिट्टी पे काम करें, मिट्टी को पहले स्टरलाइज करें, उसमें अच्छे से खाद मिलाएं, उसमें नीम की खली मिलाएं, यदि हो सकता है तो ट्राइकोडर्मा मिला दें तो फंगस जनित रोग नहीं लगेंगे। और नीम ऑयल का कभी-कभी स्प्रे करते जाएं, बस इतना ही करना है। इसके अलावा क्या नहीं लगाना है, जैसे मैं यूट्यूब पर देखती हूँ तो उसमें मेथी, पालक और धनिया का भी लोग बताते हैं। हो सकता है वो पॉली हाउस में होती हो या कि जिन जगहों पर कम बरसात होती है, देखिए भारतवर्ष इतना बड़ा है, हो सकता है कहीं हो भी जाती हो, पर हमारे मध्य प्रदेश में ये सब्जियां यानी कि भाजी वर्ग की सब्जियां नहीं होती। जिस दिन घमासान बारिश हुई उसमें भाज उसकी बूंदों के प्रेशर से भाजी पिट जाती है और पूरी नीचे ज़मीन में लौट जाती है और मिट्टी में मिल जाती है। इसके अलावा आप भिंडी लगा सकते हैं, भिंडी बरसात में अच्छी चलती है। बैंगन लगा सकते हैं, मिर्च लगा सकते हैं, टमाटर लगा सकते हैं और सबके लिए यही मिट्टी चलेगी जो मैंने आपको बताई। पत्ता गोभी, फूल गोभी, इस तरह की सब्जियां न लगाएं। सेम भी लगा सकते हैं, सेम आप अभी लगाएंगे तो ठंड में जाकर फलेगी। तो उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा कि क्या-क्या लगाना है, कैसे लगाना है और क्या नहीं लगाना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।